श्रीनगर में हुए आतंकी हमले में जगदीशपुर थाना क्षेत्र के वादे सैदपुर निवासी छप्पन वर्षीय विरंजन पासवान की गोली मारकर हत्या कर दी गई है। बता दें, विरंजन पासवान पिछले ढाई साल से श्रीनगर में रहकर पानी पूरी की दुकान चलाकर वादे सैदपुर गांव में रहकर अपने बाल बच्चे का भरण पोषण कर रहे थे। अचानक मंगलवार दोपहर फोन आया कि विरंजन पासवान को श्रीनगर में आतंकियों ने गोली मारकर हत्या कर दी है। पत्नी पुतुल देवी ने बताया कि सोमवार को उनका फोन आया था कि वो दुर्गा पूजा में घर आएंगे और उनका टिकट बन गया है, लेकिन शाम में फिर फोन आया कि आतंकी ने उन्हें गोली मारकर हत्या कर दी है। वे पिछले ढाई वर्ष से श्रीनगर में रह रहे थे और उनके चचेरे भाई वीरेंद्र पासवान और एक भतीजा विकास पासवान भी वहीं रह रहा था। वे लोग भी पानीपुरी की दुकान चलाते थे। मृतक के पुत्र विक्रम ने बताया कि ढाई साल पहले पापा श्रीनगर गए थे, इससे पहले भी कोलकाता में रहते थे। साथ ही बताया कि हम लोग छह भाई बहन हैं, जिनमें एक की शादी हो चुकी है। एक बहन नीतू कुमारी इंटर पास कर गई है, नेहा कुमारी इंटर की पढ़ाई कर रही है, एक बहन मोनिका भी पढ़ाई कर रही है, भाई सुमन मैट्रिक की पढ़ाई कर रहा है। पापा के भरोसे ही सारा परिवार का भरण पोषण हो रहा था। अब पापा इस दुनिया में नहीं रहे, अब हम लोग किनके सहारे अपना जीवन यापन करेंगे।
कर्जा हो गेल छै बेमारी छलै हमरा मरी बचलो छै गेलै कमाय लए सर नहि रहि गेलै। आब कहाँसँ हम कर्जा देबै सर? कहाँसँ देबै तऽ कर्जा हमे एको कट्ठा हमरा जगह जमीन नहि कमाइ छलै खाइ छलियै सर बच्चा बुतरुक।
नाथनगर के चंपा नदी में नहाने के दौरान एक बच्चा डूब गया। परिजनों से मिली जानकारी के मुताबिक मृतक करीब एक बजे तीन दोस्त मिलकर नदी में नहाने की योजना बनाकर चंपा नदी पहुंच गए। वहीं नहाने के दौरान एक का पैर फिसल जाने से वो गहरे पानी में चला गया। स्थानीय गोताखोरों की मदद से खोज कर बाहर निकाला गया। हालांकि तब तक उसकी मौत हो गई थी। मृतक की पहचान ललमटिया थाना क्षेत्र के फाड़ी गली निवासी गंगा प्रसाद शाह के इकलौते पुत्र गुरु कुमार शाह के रूप में हुई है। वहीं उक्त दो दोस्तों के द्वारा परिजनों को सूचना दी गई। मौके पर पहुंचकर परिजनों ने सबकी पहचान की। वहीं इस घटना से परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। मृतक अपने घर में चार बहन में इकलौता पुत्र था। नाथनगर इंस्पेक्टर मोहम्मद सज्जाद हुसैन ने बताया कि सबको कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। Bhagalpur हजडिया राजमार्ग पर देर शाम शराब के नशे में ट्रक चालक ने तीन लोगों को रौंद दिया। शराबी चालक को जगदीशपुर थाना पुलिस ने मौके पर से गिरफ्तार कर लिया। प्राप्त जानकारी के अनुसार संध्या सात बजे रजौन की ओर से आ रही ट्रक bhagalpur की ओर जा रही थी। तेज गति से आ रहे ट्रक ने जगदीशपुर थाना के ठीक सामने फुटपाथ पर चिनिया बादाम बेच रही नवादा निवासी बबीता देवी को धक्का मार दिया।
वो घायल हो गई। शराबी चालक ने पुनः गाड़ी को तेज गति से दौड़ाया और पान दुकान में ठोका। इस दौरान दो मोटरसाइकिल सवार भी उसकी चपेट में आ गए और बुरी तरह से घायल हो गए। चकरौसन निवासी लक्ष्मण यादव के 30 वर्षीय पुत्र रमेश कुमार एवं संग्रामपुर निवासी रमेश यादव के पुत्र अजीत कुमार दोनों बाइक लगाकर खड़े थे, लेकिन दुर्भाग्य से ट्रक ने उन्हें ठोका, जिससे वो बुरी तरह से घायल हो गए। घायलों को स्थानीय अस्पताल में पहुँचाया गया। पीड़ित की स्थिति नाजुक देखते हुए उन्हें मायागंज अस्पताल रेफर कर दिया गया। थानाध्यक्ष श्रीकांत चौहान ने कहा कि मौकाए वारदात से परसौतीपुर निवासी ट्रक चालक शाहनवाज को गिरफ्तार कर लिया गया है। बताया जा रहा है कि वो बालू लेकर बाईपास तक जा रहा था और खलासी का काम करता था। घटना के बाबत स्थानीय मुखिया प्रतिनिधि घनश्याम मंडल, धोरैया विधायक भूदेव चौधरी घायल को देखने अस्पताल पहुँचे। वहीं लोगों ने कहा कि मौत बनकर दौड़ती तेज गति की ट्रक पर प्रशासन का कोई नियंत्रण नहीं है, इस कारण आए दिन दुर्घटना घटती रहती है। पटन बाबू रोड स्थित होटल अशोका ग्रांड के बगल वाली गली स्थित कपड़ा व्यवसायी शंभू टिबरीवाल के घर में बीते 24 अगस्त को हुए डकैती कांड के मास्टरमाइंड सनोज यादव को बुधवार दोपहर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मधुसूदनपुर इलाके के करेला गांव निवासी सनोज कुमार का आपराधिक इतिहास रहा है। गिरफ्तारी के बाद सनोज की निशानदेही पर पुलिस कई जगहों पर छापेमारी कर रही है। पुलिसिया पूछताछ में भी उसने लूट कांड को लेकर कई राज उगले हैं। वहीं लूटे गए जेवरात को कहां बेचा गया है, इसकी भी उससे पूछताछ की गई है। देर शाम नाथनगर इलाके में पुलिस ने श्री लक्ष्मी नारायण ज्वेलर्स में छापेमारी की। पुलिस दुकान मालिक सुरेंद्र कुमार को हिरासत में लेकर अपने साथ ले गई। उससे पूछताछ के बाद और भी कई राज खुलने की उम्मीद जताई जा रही है। Bhagalpur नौगछिया के रंगरा थाना क्षेत्र की मुरली पंचायत में मुखिया चुनाव की तैयारी कर रहे अभिषेक कुमार उर्फ छोटू सिंह को अपराधियों ने देर रात गोली मारकर घायल कर दिया। छोटू सिंह जब प्रचार कर अपने घर के दरवाजे पर पहुंचा, तब पहले से घात लगाए तीन अपराधियों ने ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी, जिससे अभिषेक को दो गोली लगी, जिसके बाद परिजनों ने इलाज के लिए उसे जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उसका इलाज चल रहा है। चुनाव में खड़े होने को लेकर घटना को अंजाम दिया गया है। घायल का कहना है कि तीन साल पहले उसके पिता की भी हत्या की गई थी। चुनाव में खड़ा होने की वजह से विरोधियों के द्वारा घटना को अंजाम दिया गया। मायागंज अस्पताल में बन रहे 300 एमपीएल ऑक्सीजन प्लांट दिसंबर में शुरू हो जाएगा। इसकी सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है। डीजी नहीं मिलने से अभी तक प्लांट शुरू नहीं हो सका है। यह ऑक्सीजन प्लांट के ऑपरेटर सुनील सौरभ ने बताया। इस पर अस्पताल अधीक्षक असीम कुमार दास ने बताया कि दिसंबर तक डीजी जनरेटर दे दिया जाएगा। जो भी जरूरतें हैं उसको भी पूरा किया जाएगा। आपको बता दें, कोरोना काल में ऑक्सीजन की कमी होने पर सरकार के द्वारा अस्पताल में दो ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगाने का निर्देश दिया गया था। इसमें एक 300 एलपीएम ऑक्सीजन प्लांट बनकर पूरी तरह तैयार है। इससे अठहत्तर बेडों पर ऑक्सीजन दिया जाना है। छह माह पहले प्लांट का एनआरबी मशीन की चोरी हो गई थी, काम रुक गया था, जिसे अब लगा दिया गया है। वहीं एक दूसरा 1000 लीटर क्षमता का oxygen plant Bill Melinda Gates Foundation व पाथ संस्था द्वारा लगाने का काम शुरू हो गया है। इसको भी जल्द ही पूरा कर लिया जाना है।
दुर्गा पूजा को लेकर बुधवार को सुल्तानगंज थाना परिसर में शांति समिति की बैठक थानाध्यक्ष लाल बहादुर की अध्यक्षता में हुई। बीडीओ मनोज कुमार मुर्मू, अंचलाधिकारी शंभू शरण राय की उपस्थिति में सुल्तानगंज थाना क्षेत्र की सत्रह पूजा समितियों के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष व सदस्य की मौजूदगी में शांतिपूर्ण व सौहार्दपूर्ण माहौल में दुर्गा पूजा प्रतिमा स्थापित व विसर्जन पर चर्चा की गई। थानाध्यक्ष ने सभी पूजा समितियों से अपील किया कि कोरोना गाइडलाइन को देखते हुए सादगीपूर्ण तरीके से मां की पूजा अर्चना करें। उन्होंने पूजा समितियों से कहा कि पंडाल का निर्माण, सांस्कृतिक कार्यक्रम, डीजे पर पूर्ण पाबंदी रहेगी। पूजा के दौरान आने वाले श्रद्धालुओं के लिए मास्क व सैनिटाइजर की व्यवस्था पूजा समिति द्वारा होनी चाहिए। निर्धारित जगह पर ही प्रतिमा का विसर्जन करें। दुर्गा पूजा के आगमन की स्तुति करने के लिए महालया स्नान को लेकर भागलपुर ज़िले के विभिन्न गंगा तटों पर श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखी गई। सीढ़ी घाट, जहाज़ घाट, आदमपुर घाट, एसएम कॉलेज घाट सहित विभिन्न गंगा तटों पर श्रद्धालु आस्था की डुबकी लगाते दिखे। इस दौरान पुलिस प्रशासन ने जहाँ सुरक्षा के पुख्ता इंतज़ाम किए थे, वहीं जिला प्रशासन के द्वारा विभिन्न गंगा तटों पर किसी अनहोनी की आशंका से निपटने के लिए रेस्क्यू टीम की तैनाती की गई थी। शारदीय नवरात्रा को लेकर सुल्तानगंज के पवित्र उत्तर वाहिनी गंगा तट पर स्नान करने व जल भरने के लिए श्रद्धालुओं की अपार भीड़ दिन भर उमड़ी रही। पहले सुबह से ही पास पड़ोस के ज़िले सहित स्थानीय श्रद्धालु अजगैबीनाथ गंगा तट पर पहुंचकर आस्था की डुबकी लगाते रहे। गौरतलब है कि 10 दिनों तक चलने वाली नवरात्रा दुर्गा पूजा 7 अक्टूबर गुरुवार से कलश स्थापना के साथ शुरू हो जाएगी। यही वजह है कि श्रद्धालु पूजा के एक दिन पूर्व महालया के अवसर पर गंगा में डुबकी लगाकर शुद्ध होते हैं और पवित्र गंगा जल लेकर अपनी पूजा का अनुष्ठान शुरू करते हैं। जल और मिट्टी का उपयोग कलश स्थापना सहित पूजा में होता है। वहीं दुर्गा पूजा को लेकर बाजारों की रौनक बढ़ गई है। एक और जहां कपड़ा व्यवसायी खुश हैं, वहीं मिठाई दुकानदार व किराना फल वालों, पूजा पाठ की सामग्रियों वाले दुकानदारों में खुशी की लहर देखी जा रही है। सभी पूजा में अधिक से अधिक बिक्री कर सके इसको लेकर तैयारी में जुट गए हैं। गौरतलब है कि पिछले साल दुर्गा पूजा कोरोना की भेंट चढ़ गया था। इस वर्ष कोरोना गाइडलाइन के तहत पूजा करने की अनुमति के बाद व्यवसायियों और भक्तों में खुशी देखी जा रही है।